और अगला नजरिया viveknegi का, बाजार में उतार चढ़ाव यानी दिशा साफ नहीं, इक्यावन चालीस बावन साठ का दायरा। दो हफ्ते के लिहाज से भी उतार चढ़ाव की ही बात, यानी दिशा साफ नहीं, पाँच हज़ार साठ से लेकर के चौवन सौ तक की गुंजाइश रखी। पावर शुगर ठीक है, कमजोर क्षेत्र कौन सा ये कहना मुश्किल है। विवेक, क्या लगता है अगले दिन के लिए, अगले दो हफ्तों के लिए भी अभी बाजार कोई साफ संकेत नहीं दे रहा?
जी नमस्कार राजीव। देखिए मार्केट को अगर हम देखते हैं, लास्ट टाइम जब हमारी बात हुई थी तो हमने ये बताया था कि दिशा अभी साफ नहीं है, असमंजस में है। एफआईआई की खरीदारी हम देख रहे हैं काफ़ी समय से, डीआईएस की तरफ से बिकवाली देख रहे हैं, लेकिन बाजार एक छोटे दायरे में ट्रेड कर रहा है। और ग्लोबल मार्केट्स को भी देखें तो हमारा बाजार ग्लोबल मार्केट के साथ नहीं चल पा रहा है। पिछले कुछ दिनों में हमने काफ़ी अच्छी तेज़ी देखी है ग्लोबल मार्केट्स में, उसके कंपैरिजन में हमारे हमारे बाज़ारों में जो तेज़ी आई है वो काफ़ी कम रही है। अब तीसरी बात अगर देखें तो आरबीआई की क्रेडिट पॉलिसी का इंतजार काफ़ी समय से कर रहे थे और इस बार काफ़ी एक्सपेक्टेशंस भी थी, लेकिन जैसे जैसे समय निकलता गया ये एक्सपेक्टेशंस ख़त्म होती चली गई। तो अब हो सकता है कि कल की जो पॉलिसी है वो नो एक्शन पॉलिसी हो, वहाँ पर किसी भी तरह कोई एक्शन देखने को ना मिले। पर हम ये मानते आए हैं कि मिस्टर डी सुब्बाराव जो करंट आरबीआई गवर्नर है वो काफ़ी अनप्रडिक्टेबल है। बहुत सारी ऐसी चीज़ें सामने आती हैं जो शायद एनालिस्ट या फिर बाकी लोग प्रेडिक्ट नहीं कर पाते हैं और वो वो चीज़ें कर देते हैं।
जी।
तो ऐसा इस बार भी लग रहा है कि हो सकता है कि कहीं ना कहीं कुछ ऐसी नई चीज़ निकल कर आए जिससे मार्केट को कॉन्फिडेंस मिले और मार्केट यहाँ से आगे की तरफ देखे, क्योंकि दोनों चीज़ें यहाँ देखने वाली हैं।
जी।
एक तो महंगाई दर जो है that is bound to go up, क्योंकि मानसून अच्छा नहीं है, क्रूड प्राइसेस भी अब ऊपर की तरफ जा रहे हैं, नीचे एक बेस बनाकर ऊपर की तरफ चलना शुरू कर दिया है।
जी।
आ, और तीसरा हालात ओवरऑल देखे जाएं तो इन्फ्लेशन को ऊपर की तरफ ही पुश कर रहे हैं।
जी।
तो चीज़ें जो है वो डिमांड साइड पर तो ठीक है, लेकिन सप्लाई साइड पर कहीं ना कहीं बड़े कंसर्न्स है, गवर्नमेंट अपना काम ठीक से नहीं कर रही है।
जी।
आ, लेकिन आ, दूसरी तरफ देखा जाए महंगाई का मुद्दा तो है ही, लेकिन ग्रोथ काफ़ी कंप्रोमाइज़ हुई है। ग्रोथ के जो लगातार आंकड़े हम देख रहे हैं, जीडीपी ग्रोथ रेट के जो भी एजेंसीज हैं वो कम कर रही हैं।
जी बिल्कुल विवेक, आरबीआई की दो चिंताएं बड़ी साफ हैं कि एक तो महंगाई दर नियंत्रण में नहीं आ रही, दूसरे सरकारी घाटे को कम करने के लिए खुद सरकार कोई ठोस कदम नहीं उठा पा रही है। और ये दो बड़ी चिंताएं जब तक आरबीआई की दूर नहीं होंगी तब तक आरबीआई ने बार बार संकेत दिया है कि उसके लिए कोई कदम उठाना बड़ा मुश्किल होगा। अगर उठा दे तो ज़रूर चौंकने वाली बात होगी ही। चलते हैं उन खास शेयरों पर जिन्होंने काफ़ी अच्छी तेज़ी दिखाई है आज के कारोबार में। यहाँ पर अगर सबसे पहले देखें तो Reliance infra, JP associates, Cairn India, ये कुछ ऐसे खास नाम रहे निफ्टी के जिन्होंने काफ़ी अच्छी बढ़त दिखाई अपने आप में। यहाँ रिलायंस इंफ्रा की बात करें तो साढ़े पाँच फीसदी की तेज़ी इसमें नजर आई है, जबकि जेपी एसोसिएट्स ये भी पाँच फीसदी से ऊपर, कैर्न इंडिया भी पाँच फीसदी से ऊपर। लेकिन अगर आप बाजार को खींचने वाले शेयरों की बात करें तो वहाँ आपको ध्यान में आएंगे बैंकिंग क्षेत्र के शेयर। अगर सेंसेक्स की बात करें तो सेंसेक्स को सबसे ज़्यादा सहारा मिला आईसीआईसीआई बैंक से, और अगर आप सेंसेक्स के अपने शेयरों की बात करें जिनमें सबसे अच्छी बढ़त नजर आई तो वहाँ नाम मिलेगा आपको एसबीआई का। इसके अलावा कैपिटल गुड्स, वहाँ भी काफ़ी अच्छी तेजी थी। बीएचईएल, और इसके अलावा एल इन शेयरों में भी काफ़ी अच्छी उछाल नज़र आई है। बैंकिंग क्षेत्र में जो बाकी निजी क्षेत्र के हों या फिर सरकारी नाम हों, उनमें भी अच्छी बढ़त रही, चाहे एक्सिस बैंक की बात कर लें या फिर बैंक ऑफ बड़ौदा की बात कर लें। तो मोटे तौर पे ये समझा जा सकता है, ये माना जा सकता है कि बाज़ार में जो आज की मजबूती है उसमें बैंकिंग क्षेत्र ने और बाकी ब्याज दरों से प्रभावित होने वाले क्षेत्रों ने अच्छा खासा योगदान किया है। विवेक, सवाल यही है कि अगर आरबीआई के हाथ बंधे हुए हैं और वो ज़्यादा कुछ कदम उठाने की स्थिति में नहीं है, तो अचानक से बाजार इन इंटरेस्ट रेट सेंसिटिव शेयरों के बारे में इतना उत्साह क्यों जगा इसमें?
जी देखिए, बाजार अगर हम देखें तो सेंटिमेंट्स पर चलता है और जैसे कि कल पॉलिसी है तो एक एक्सपेक्टेशन बन जाती है कि डेफिनेटली कुछ पॉजिटिव देखने को मिल सकता है। जब गवर्नमेंट की तरफ से कोई हमें पॉलिसी एक्शन देखने को नहीं मिल रहा है, गवर्नमेंट कुछ रिफॉर्म्स पर एक्शन नहीं ले रही है, तो डेफिनेटली आरबीआई को उसके बारे में कंसर्न होना पड़ेगा। अब आरबीआई ऐसा नहीं कह सकती है हर बार कि इन्फ्लेशन के लिए हम काम कर रहे हैं और ग्रोथ को हम छोड़ रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ग्रोथ को भी उन्हें कंसंट्रेशन करना होगा। तो उसी होप में आई थिंक आज बैंकिंग शेयर्स में हमने एक रनअप देखा है। अगर जो कल कोई एक्शन नहीं भी होता है तो शायद कुछ इस तरह के स्टेटमेंट्स हमें देखने को मिल सकते हैं जो बाजार को होपफुल बना सकते हैं आने वाले समय के लिए।
जी, इसके अलावा कुछ खास नतीजे भी रहे और उन पर नज़र डालें तो गेल इंडिया की बात करें, वहाँ पर मुनाफे में जो बढ़त दिखी है वो नौ सौ पचासी से बढ़कर के यहाँ ग्यारह सौ चौंतीस करोड़ रुपए का मुनाफा इसमें नजर आया। इसके अलावा स्पाइस जेट, जहाँ पर पाँच तिमाहियों के बाद कंपनी मुनाफे में आई और यहाँ देखा जाए तो पिछली बार बहत्तर करोड़ रुपए का घाटा था, इस बार यहाँ पर छप्पन करोड़ रुपए का मुनाफा नजर आया है। आमदनी भी इसकी ठीक ठाक बढ़ी है, सवा नौ सौ करोड़ रुपए से बढ़कर के इस बार चौदह सौ करोड़ रुपए के ऊपर पहुंच गई है। नतीजों के हिसाब से विवेक, जहां पर चाल नजर आई है और उनमें आ, कौन से ऐसे नाम आप चुनेंगे जिनमें आपको लगता है कि ये चाल आगे बढ़ सकती है?
जी देखिए, बैंकिंग सेक्टर के नतीजे देखें तो काफ़ी क्लियर कट नतीजे आए हैं। प्राइवेट सेक्टर के बैंक्स ने काफ़ी अच्छे नतीजे पेश किए हैं और आज जो पब्लिक सेक्टर बैंक्स के रिजल्ट्स आए हैं वो भी बेटर देन एक्सपेक्टेशंस आए हैं। मैं ये नहीं कहूँगा कि बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं, बट बेटर देन एक्सपेक्टेशंस रहे हैं। बैंक ऑफ बड़ौदा की हम बात कर लें, प्रॉफिट फ्रॉम फ्रंट पर काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है, लेकिन एनपीएस बढ़े हैं। ऐसे ही पीएनबी में भी ऐसे ही हमें देखने को मिला था कि प्रोविजनिंग भी बढ़ाई गई है और एनपीएस भी बढ़े हैं। आईसीआईसीआई बैंक लीडर रहा है रिजल्ट में, अगर जो हम देखें प्रॉफिट फ्रंट पर काफ़ी अच्छी ग्रोथ देखने को मिली है और एनपीएस भी कंटिन्यूसली कम रहे हैं। तो मुझे ये लगता है कि आने वाले समय में जो हम क्वेश्चन रेज कर रहे थे असेट क्वालिटी पर बैंक्स के, तो वहां पर हमें एक आंसर मिल रहा है कि इतने कंसर्न्स नहीं हैं जितना कंसर्न हम हो रहे थे। शायद उसी को लेकर एक कॉन्फिडेंस बिल्टअप हो रहा है बैंकिंग सेक्टर में और जो कि शायद आगे कंटिन्यू रह सकता है। ओवरऑल हम देखें तो दो नाम मैं यहाँ पर सजेस्ट करना चाहूँगा on the basis of the results.
जी
एक तो आईसीआईसीआई बैंक के नतीजे काफ़ी अच्छे रहे हैं और हमें लगता है कि बैंक आने वाले समय में भी काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर सकता है। दूसरा आईडीबीआई बैंक हमें एक काफ़ी अच्छा पिक लग रहा है क्योंकि वैल्यूएशन वाइज ये काफ़ी लो वैल्यूएशंस पर ट्रेड हो रहा है। तो यहाँ पर अगर इसको पिक किया जाए तो आने वाले समय में काफ़ी अच्छे रिटर्न इस स्टॉक में भी देखने को मिल सकते हैं।
जी, इसके अलावा अगर एक और खास नाम की बात करें सुजलॉन की, इसमें सप्ताहांत के बीच में ये खबर थी कि इसने अपने एफसीसीबी को पूरी तरह से रिडीम कर लिया और इसकी वजह से हमें सुजलॉन में अच्छी खासी उछाल दिखी है, लेकिन जितनी पिटाई या जितनी मार शेयरधारकों ने इस शेयर में सही है उसके चलते इन्हें हाथ लगाने में भी डर लगता है। तो क्या करें अभी इस शेयर को लेकर?
जी, जैसे मैंने पहले भी कई बार सुजलोन के बारे में बात की है और मेरा यही रिकमेंडेशन रहा है कि जिस कंपनी में जब तक इन्वेस्टर्स का इंटरेस्ट नहीं आ जाता, जब तक उसके ऑनर्स की तरफ से कोई स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट्स हमें देखने को नहीं मिलते हैं बिजनेस को लेकर, तब तक वहां पर इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए। सुजलोन को आप ट्रेड कर सकते हैं डेफिनेटली, लेकिन इन्वेस्टमेंट की अभी कोई सलाह नहीं होगी।
इसके अलावा पूरे बाजार में अच्छी खासी तेजी रही, लेकिन मारुति ने काफ़ी तगड़ी गिरावट दिखाई है और चिंताएं पहले से सबके सामने हैं, लेकिन कंपनी की ओर से एक ताज़ा बयान ने शायद बाजार की चिंता को बढ़ा दिया या अनिश्चितता को थोड़ा और लंबे समय तक के लिए खींच दिया, जहां पर ये कहा गया कि शायद बहुत ज़्यादा प्रगति अभी तक नहीं हो पाई है और जब तक मानेसर प्लांट के मसले सुलझते नहीं तब तक वहां से उत्पादन शुरू करना दोबारा संभव होगा नहीं। क्या ये बयान वजह रहा इस तीखी गिरावट की?
जी देखिए, मारुति को लेकर देखा जाए तो पिछले एक दो साल से काफ़ी कंसर्न्स बने हुए हैं। वैसे तो पूरा ऑटोमोबाइल सेक्टर ही दबाव में चल रहा है, लेकिन पर्टिकुलरली मारुति की हम बात कर लें तो स्पेशली इनके वर्क वर्किंग यूनियंस को लेकर पिछले एक दो साल से काफ़ी कंसर्न्स रहे हैं और मारुति से कॉन्फिडेंस भी कम होता जा रहा है इनके क्लाइंट्स का। रीज़न बीइंग, जब आपको किसी गाड़ी को खरीदने के लिए छः महीने से एक साल की वेटिंग करनी पड़े तो डेफिनेटली आप दूसरे ब्रांड की तरफ शिफ्ट करते हैं।
जी।
तो वहाँ पर भी कंसर्न्स हैं कि इनका जो मार्केट शेयर है वो दूसरे ब्रांड्स की तरफ शिफ्ट हो रहा है, तो लगता है कि मारुति शायद कुछ समय और प्रेशर में रह सकता है।
जी। जी हैं कि विवेक ने आपके लिए कौन से दो नाम चुने हैं। पहला नाम है पावर ग्रिड का, ये खरीदारी के लिए है और साथ ही पुंज लॉयड भी इन्होंने खरीदारी के लिए ही चुना है। तो विवेक, क्या रहेगी रणनीति इन दोनों में?
जी, पावर ग्रिड में देखिए हमने अभी इसको एक 52 वीक हाई बनाते हुए देखा है। एक लेवल था इसमें 115 का, जो काफ़ी समय से ब्रेक नहीं हो रहा था। तीन चार बार इस लेवल पर आया स्टॉक, लेकिन सस्टेन नहीं हो पाया और वहां से हमने करेक्शन देखा है। लेकिन इस बार इसने इस लेवल को ब्रेक किया है और इसके ऊपर क्लोजिंग देखने को मिली है। अब यहाँ पर क्लोजिंग होने के बाद हम ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ये स्टॉक ये रैली कंटिन्यू रख सकता है, तो डेफिनेटली इसमें बाई करनी चाहिए अराउंड 116 टू 117 with stop loss of 114। 122 के टारगेट हमें नजर आ रहे हैं और जो थोड़ा होल्ड कर सकते हैं तो 125 के टारगेट भी इसमें अचीव हो सकते हैं। जो हमारा दूसरा पिक है वो है पुंज लॉयड। पुंज लॉयड में भी आज काफ़ी स्ट्रॉन्ग मोमेंटम हमें देखने को मिला है।
इस स्टॉक में एक हिस्टोरिकल सपोर्ट है जो कि अराउंड 46 और 47 के बीच में है। जब भी स्टॉक उन लेवल्स के आसपास जाता है वहां से काफ़ी स्ट्रॉन्ग बाउंस बैक बाउंस बैक हमें देखने को मिलता है। दूसरा, इस स्टॉक ने आज पॉजिटिव डाइवर्जेंसेस दिए हैं और हमें लग रहा है कि ये यहाँ से मोमेंटम कंटिन्यू रख सकता है और 52 तक जा सकता है। तो इस स्टॉक का बाई कीजिए 49.50 से 50 के बीच में, 52 के टारगेट रखिए और 48 का स्टॉप लॉस लगाइए।
जी, कोई डिस्क्लोजर आपकी ओर से?
जी, एक stocks हमारे क्लाइंट्स को रिकमेंडेड हैं और मेरी कोई पर्सनल पोजीशन नहीं है।
जी, शुक्रिया विवेक इस बातचीत के लिए। फिलहाल हॉट stocks में इतना ही, फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।